जैसे ही सर्दी का मौसम आता है, लोगों को गर्म चाय और कॉफ़ी पीना बड़ा ही पसंद आने लगता है। खाना भी गर्मा गर्म मिल जाए तो बात ही क्या है। इसके अलावा गर्म गर्म सूप भी काफ़ी ज़्यादा स्वादिष्ट लगता है और ये सेहतमंद भी होता है। कई लोग सूप पीना बहुत ही पसंद करते हैं और लोग अपने स्वाद के हिसाब से सूप पीना पसंद करते हैं। जैसे कई लोग बहुत ज़्यादा स्पाइसी सूप पसंद करते हैं तो वहीं कई लोग तीखा सूप पीते हैं, तो कुछ लोग वेज सूप पीते हैं। वहीं दूसरी तरफ कुछ लोग कॉर्न सूप भी पसंद करते हैं। अगर बात किडनी के मरीजों की करें तो क्या किडनी के मरीज सूप पी सकते हैं, और अगर हाँ तो कौन सा? तो चलिए बढ़ते हैं अपने विषय की तरफ और बात करते हैं सूप पीने के कुछ फायदों के बारे में। किडनी को स्वस्थ रखने के लिए ज़रूरी है कि आप अपनी डाइट में उन चीज़ों को लें जो जल्दी से डाइजेस्ट हो जाएं, क्योंकि जब आपका खाया हुआ खाना जल्दी से डाइजेस्ट होगा तो इससे आपके शरीर में टॉक्सिन्स जमा नहीं होंगे और आपकी किडनी अपना काम सही ढंग से कर पाएगी। किडनी को स्वस्थ रखने के लिए ज़रूरी है कि आप अपनी डाइट का खास ध्यान रखें और इसके लिए सूप एक ऐसा विकल्प है जो बेहतर है और स्वादिष्ट भी है। किडनी के मरीज सूप पी सकते हैं, लेकिन उन्हें कुछ खास बातों का ध्यान रखना होगा। किडनी रोगी उन सभी चीज़ों का सूप पी सकते हैं जो चीज़ें किडनी के मरीजों को डॉक्टर ने अलाउ की हो। इसके अलावा कोई और सूप का सेवन उनकी डैमेज किडनी के लिए हानिकारक हो सकता है। किडनी के मरीज सूप को सीमित मात्रा में ही लें, क्योंकि सूप एक प्रकार का लिक्विड फूड है और किडनी के मरीजों को लिक्विड भी कम मात्रा में लेने को कहा जाता है। सूप में कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, विटामिन, पोटेशियम, खनिज और एंटीऑक्सीडेंट के गुण होते हैं जो आपके स्वास्थ्य को ठीक रखने में मदद करते हैं। अब जानते हैं कि किडनी के मरीज कौन सा सूप पी सकते हैं। तो किडनी के मरीज सब्जियों से बना सूप पी सकते हैं, जिसमें वो घिया, गाजर, तोरी, प्याज, हरी मिर्च और पत्ता गोभी डालकर इसका सूप बनाकर पी सकते हैं। लेकिन हमने आपको पहले ही बताया है कि किडनी के मरीज सीमित मात्रा में ही सूप पिएं और सूप बनाने में सिर्फ उन्हीं चीज़ों का प्रयोग करें जिनके लिए डॉक्टर ने अलाउ किया हो। अगर आप किडनी के मरीजों के लिए सूप बनाने की विधि जानना चाहते हैं तो आप हमें कमेंट के माध्यम से ज़रूर बताएं। हम आपको अपने शो हेल्दी तड़का में आपको सूप बनाने की विधि के बारे में ज़रूर बताएंगे। अब जल्दी से जान लेते हैं कि सर्दी के मौसम में सूप पीने से आपके शरीर को क्या-क्या फ़ायदे हो सकते हैं। सूप एक ऐसा आहार है जिसमें कि आप कई प्रकार की सब्जियां मिलाकर उसको बनाते हैं, जिससे आपको सभी सब्जियों के गुण एक ही सूप में मिल जाते हैं।
Soup में कई सारे पोषक तत्व होते हैं जो आपको कई सारी बीमारियों से दूर रखते हैं। ये पीने में हल्का होता है, जिसको पचाना भी आसान होता है। इससे आपको पेट से जुड़ी परेशानियां नहीं होती। Soup का सेवन आपके बढ़ते वजन को कम करने में मदद करता है, क्योंकि इसमें पानी की मात्रा अधिक होती है, जिस वजह से इसमें कैलोरी की मात्रा बहुत ही कम हो जाती है। अगर आप रोजाना के डाइट में soup को शामिल करते हैं तो इससे आपको शरीर में ऊर्जा बनी रहती है, जिससे कि आप थकान और कमजोरी महसूस नहीं करते। Soup में सही मात्रा में पानी होता है जो आपके शरीर को अंदर से हाइड्रेट रखता है, जिससे आपके शरीर में पानी की कमी नहीं होती और आपको यूरिन से जुड़ी कोई भी दिक्कत नहीं होती। जो लोग अपने खान पान पर ज़्यादा ध्यान नहीं देते, उनके लिए soup पीना एक अच्छा ऑप्शन माना जाता है। इसका सेवन आपके इम्यून सिस्टम को मजबूत बनाए रखने में मदद करता है और बदलते मौसम में आप कम बीमार पड़ते हैं। अगर आप अपनी डाइट में soup को शामिल करते हैं तो इससे आप डिसओबिस रोग से दूर रहते हैं। Soup का सेवन आपके रक्त को साफ रखता है, जिससे आपका ब्लड प्रेशर भी सामान्य बना रहता है और आप हार्ट की परेशानी से दूर रहते हैं। अगर आप soup का सेवन करते हैं तो यह आपके ब्लड सर्कुलेशन को ठीक रखता है। इसके अलावा soup का सेवन यूरिन संक्रमण के खतरे से भी हमें बचाता है, जो आपकी किडनी में होने वाली दिक्कतों से आपको दूर रखते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही। अगर आप किडनी की किसी भी समस्या से परेशान हैं तो इसके लिए आप कर्मा आयुर्वेदा से संपर्क कर सकते हैं। कर्मा आयुर्वेदा उपचार केंद्र में आपको किडनी से जुड़ी सभी प्रकार की समस्याओं का समाधान मिलता है। कर्मा आयुर्वेदा में कुशल डाइटिशियन मौजूद हैं जो किडनी के मरीजों को कौन सी डाइट लेनी सही है और कौन सी नहीं, इस बात को ध्यान में रखते हुए मरीज को सही आहार की जानकारी देते हैं। अगर आप डायलिसिस और किडनी ट्रांसप्लांट जैसी समस्याओं से दूर रहना चाहते हैं तो इसके लिए आप कर्मा आयुर्वेदा उपचार केंद्र से संपर्क कर सकते हैं। आज के लिए बस इतना ही। हम आपसे फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।